Question number 4, a veranda of width 2.25 meters constructed all along the outside of a room which is 5.5 meter long and 4 meter wide. मतलब आपके पास एक रूम है, रूम की लेंथ ब्रेड्थ दी हुई है, रूम की लेंथ दी हुई है 5.5 मीटर लॉन्ग और ब्रेड्थ दी हुई है आपको 4 मीटर वाइड। अब आपको इसको आप पी ए बी सी डी कोई भी नाम दे देंगे, A B C D. Now इसके चारों तरफ अलोंग the outside, बाहर चारों तरफ इसके एक बरामदा है आपके पास, और इसको आप नेम दे देंगे इस रेक्टेंगल को पी क्यू आर एस। ये जो आपका बरामदा है इसकी इन्होंने विड्थ दी हुई है, ये पूरा जो आपका बरामदा है इसकी विड्थ मतलब कितना ये चौड़ा है वो दी हुई है इन्होंने। यहाँ से भी ये है आपका, अ, 2.25 मीटर, 2.25 मीटर, और इस साइड से भी इसकी जो चौड़ाई वो दी हुई है 2.25 मीटर, 2.25 मीटर। नाउ यहाँ से और यहाँ से दोनों साइड से ये 2.25 मीटर का बरामदा है आपका। Now find the area of veranda. ये जो बरामदा है इसका एरिया फाइंड आउट करना है, मतलब ये पूरा बड़ा रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे और फिर आप छोटे रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे, बड़े रेक्टेंगल के एरिया से छोटे रेक्टेंगल के एरिया को माइनस कर देंगे तो ये जो वरांदा है रिमेनिंग पोर्शन उसका आप, उसका आपको एरिया मिल जाएगा। Now cost of cementing the floor of veranda at the rate of this per metre square. फिर आपको इसका कॉस्ट निकालना है, आपको इसमें सीमेंट करना है तो इसका कॉस्ट आपको निकालना है। ये आपका अंदर रूम है और ये बाहर है आपका वरांदा। नाउ अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले हम लेंथ ब्रेड्थ देख लेंगे। रूम की लेंथ ब्रेड्थ आपको दी हुई है पर बरामदा की आपको लेंथ ब्रेड्थ नहीं दी हुई है। नाउ ये रूम की ब्रेथ है 5.4 सेंट फोर मीटर, ये जो आपकी ब्रेथ है रूम की वो है 4 मीटर, तो ये इसके इक्वल आ गई, ये भी हो गई आपकी 4 मीटर, ये इतनी आपकी हो गई 4 मीटर, और उसमें आपको ऐड करना है यहाँ पर भी 2.25 और यहाँ पर भी 2.25। ये आपका इतना पोर्शन है 2.25 और ये इतना पोर्शन भी है आपका 2.25, ये आपको ऐड करना है। तो जो एस पी है बरामदा की जो ब्रेथ है वो आपकी हो जाएगी टोटल 4 मीटर प्लस 2.25 प्लस 2.25। Now हम सॉल्व करेंगे in rectangle P Q R S. जो आपने ब्रेथ निकाली है, breadth of rectangle P Q R S, breadth है आपकी S P, S P is equals to Four metre plus two point two five metre plus two point two five metre. तो ये आपकी एस पी आ गई, ब्रेथ आ गई आपकी, breadth is equals to S P is equals to four metre plus two point two five plus two point two five. ये आपने ऐड किया two point two five plus two point two five, तो ये आपका आ गया फोर पॉइंट फाइव ज़ीरो। नाउ इसमें आपने अगेन फोर ऐड किया तो आपका ये आ गया एट पॉइंट फाइव ज़ीरो। तो ये आपका आ गया एट पॉइंट फाइव ब्रेथ आ गई आपकी। नाउ अब आप निकालेंगे लेंथ, निकालेंगे इसकी। Now length of rectangle P Q R S is equals to, length है इसकी P Q, P Q is equals to ये इतना एरिया तो आपका है फाइव पॉइंट फाइव, यहाँ तक का एरिया ए बी के बराबर ये दिया हुआ है आपका फाइव पॉइंट फाइव मीटर, ये इतना है, और ये इतना पोर्शन फिर आपका हो गया टू पॉइंट टू फाइव, इतना भी आपका हो गया टू पॉइंट टू फाइव। इन सबको ऐड कर देंगे तो आपको पी क्यू मिल जाएगा। तो पी क्यू आपका हो गया फाइव पॉइंट फाइव मीटर प्लस ये two point two five metre plus two point two five metre, तो ये आपका हो गया five point five metre plus four point five zero metre. आप ऐड करेंगे फोर पॉइंट फाइव प्लस फाइव पॉइंट फाइव, तो ये आपका आ गया टेन पॉइंट ज़ीरो, तो ये आपका आ गया टेन मीटर। नाउ अब हमको पी क्यू आर एस का एरिया निकालना है। Area of rectangle P Q R S is equals to length multiply by breadth is equals to length breadth आपको दी हुई है, आपने निकाल ली है। लेंथ है आपकी ten metre multiply by breadth है आपकी एट पॉइंट फाइव मीटर, तो आप ये मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा एट फाइव एट्टी फाइव और ये ज़ीरो है तो पॉइंट आ जाएगा, तो एट्टी फाइव मीटर स्क्वायर। ये आपका आ गया area of rectangle P Q. बड़े वाले का आपने एरिया निकाल लिया। अब छोटा वाला जो रूम है आपका, area of rectangle A B C D, A B C D, length multiply by breadth. इसकी लेंथ ब्रेथ आपको फाइंड आउट नहीं करना है क्योंकि ये गिवन है five point five metre multiply by four metre. So four five ज़ा ट्वेंटी, now four five ज़ा twenty, so twenty two point zero metre square. तो ये आपकी आ गई ट्वेंटी टू मीटर स्क्वायर। नाउ अब आप निकालेंगे एरिया ऑफ वरांदा।
बरामदा का जो एरिया है वो बड़े वाले से छोटे वाले को माइनस कर देंगे। Area of rectangle P Q R S minus area of rectangle A B C D, तो आपका हो जाएगा 85 metre square minus 22 metre square. आप ये माइनस करेंगे तो आपका हो जाएगा 5 माइनस 2 3 मीटर स्क्वायर और 8 माइनस 2 6, तो ये आपका आ गया 63 मीटर स्क्वायर। नाउ अब आपको कॉस्ट भी निकालना है। 1 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट अगर रुपीज़ 200 है तो इतने मीटर स्क्वायर की कॉस्ट क्या होगी। Now since cost of cementing of 1 metre square, 1 metre square की है आपके पास cost rupees 200, then therefore cost of cementing, आपको सीमेंट करना है कितने एरिया में, 63 मीटर स्क्वायर में, तो ये मल्टीप्लाई कर देंगे आप, 200 मल्टीप्लाई बाय 63, तो ये आपका आ जाएगा, अ, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और ये टू ज़ीरो है आपके, ये आंसर आपका आ गया रुपीज़ में। तो आपने जो बरामदा है उसका एरिया निकाला, बड़े टोटल बड़े वाले रेक्टेंगल से छोटे वाले रेक्टेंगल के एरिया को माइनस किया और फिर आपने कॉस्ट निकाली, 1 मीटर स्क्वायर की दी थी तो आपके एरिया के मीटर स्क्वायर की कॉस्ट मल्टीप्लाई करके आपने फाइंड आउट कर ली। तो आपका क्वेश्चन नंबर 4 कंप्लीट हो गया। 1 meter wide is built along the border inside a square garden of side 30 meter. Now find the area of path and the cost of planting grass in the remaining portion of garden at the rate of rupees 40 per meter square. तो सबसे पहले आपको एक स्क्वायर गार्डन दिया हुआ है, तो आपने एक स्क्वायर गार्डन बना लिया। आपको एक स्क्वायर गार्डन दिया हुआ है, स्क्वायर है तो सारी साइड्स एक जैसी होंगी, 30 metre, 30 metre, 30 metre and 30 metre because it is a square. Then उसके अंदर आपने एक बॉर्डर बनाई हुई है, उसकी विड्थ दी हुई है 1 मीटर चारों तरफ से, तो ये भी एक स्क्वायर बन जाएगा आपका। और ये जो है बॉर्डर, जो पाथ है आपका, ये इसकी विड्थ भी दी हुई है 1 मीटर, तो ये आपको दी हुई है 1 metre. Now find the area of path. Path का एरिया निकालने के लिए अगर आप बड़ा वाला जो आपका स्क्वायर है ए बी सी डी, उससे आप जो छोटा वाला आपका स्क्वायर है P Q R S, P Q R S, ये माइनस कर देंगे, बड़े एरिया से छोटे एरिया को माइनस कर देंगे तो आपका जो पाथ है ये है आपका पाथ, पाथ का एरिया निकल जाएगा। Then the cost of planting the grass in the remaining portion of the garden. तो ये जो आपका गार्डन है, इधर ये बॉर्डर है, उसके बाद ये जो अंदर का पोर्शन है ये है आपका रिमेनिंग पोर्शन, रिमेनिंग पोर्शन। और इस रिमेनिंग पोर्शन में आपको प्लांटिंग करना है, ग्रास प्लांट करना है और उसकी आपको रेट निकालना है। अगर इसके one area one metre square का रेट फोर्टी रुपीज़ है तो इसका जो एरिया होगा उसका आपको कॉस्ट फाइंड आउट करना है। नाउ हम इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम हमारा जो बड़ा वाला स्क्वायर है उसका एरिया निकालेंगे। Now in square A B C D, इसकी साइड दी हुई है। Now side of square A B C D is equals to, इसकी साइड आपको दी हुई है थर्टी मीटर, थर्टी मीटर, तो इसका एरिया हो जाएगा area of square A B C D is equals to side का स्क्वायर इसका होता है एरिया। तो ये आपका हो गया thirty metre multiply by thirty metre, three three से आपका नाइन हो गया। तो ये आपने एरिया निकाल लिया बड़े वाले स्क्वायर का। नाउ जो छोटा वाला स्क्वायर है आपका, in square P Q R S, P Q R S, इसका आपको, इसके आपको साइड निकालना है। तो ये इतना जो होता है, ये इधर से इधर तक, ये आपका थर्टी माइनस यहाँ से भी आपका वन माइनस हो जाएगा और यहाँ से भी आपका वन माइनस हो जाएगा। ये पूरा थर्टी है, फिर आपको ये, ये पोर्शन माइनस करना है तो आपको पी क्यू मिल जाएगा। तो यहाँ से भी वन माइनस करेंगे और यहाँ से भी वन माइनस करेंगे तो आपका thirty minus one minus one मतलब टू माइनस करेंगे आप तो ट्वेंटी एट पी क्यू की आपको साइड मिल जाएगी। Now in square P Q R S side is equals to P Q is equals to P Q क्या हो जाएगा आपका पूरा थर्टी मतलब A B minus one minus one, यहाँ से भी वन माइनस और यहाँ से भी वन माइनस, तो ये आपका हो गया ए बी मतलब थर्टी मीटर और वन वन माइनस करेंगे मतलब माइनस टू मीटर, तो ये आपका हो गया ट्वेंटी एट मीटर। तो आपने पी क्यू मतलब साइड निकाल ली। अब आप एरिया निकालेंगे, area of square P Q R S is equals to side का स्क्वायर होता है एरिया, तो साइड आपने निकाल ली 28 मीटर, इसका होल स्क्वायर। अब आप 28 से 28 को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा 784 मीटर स्क्वायर। तो दोनों का आपने एरिया फाइंड आउट कर लिया। अब आपको पाथ का एरिया निकालना है, तो आप ए बी सी डी से पी क्यू आर एस को माइनस करेंगे। Now area of path is equals to area of square A B C D minus area of square P Q R S, P Q R S. ये आपने फाइंड करके रखा है 900 मीटर स्क्वायर माइनस ये है 784 मीटर स्क्वायर। तो ये आप माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा 116 मीटर स्क्वायर। तो ये आपका area of path find out कर लिया। एरिया ऑफ पाथ आपका आ गया 116 मीटर स्क्वायर। अब आपको निकालना है सेकेंड वाला, आपको सॉल्व करना है। अब हम सेकेंड वाला सॉल्व करेंगे। तो हमारा सेकेंड वाला है the cost of planting grass in the remaining portion. Cost निकालना है आपको। तो सबसे पहले हमारा ये जो पी क्यू आर एस है यही वो रिमेनिंग पोर्शन है, तो पहले हम इसका एरिया निकालेंगे और फिर एरिया निकालने के बाद हम कॉस्ट निकालेंगे। तो now area of square P Q R S, ये हमारा रिमेनिंग पोर्शन जिसमें हमें प्लांटिंग करना है, is equals to remaining portion, ये हमारा रिमेनिंग पोर्शन है। तो हमको एरिया पता चलेगा जब ही हम उसकी कॉस्ट फाइंड आउट करेंगे। तो हमारा एरिया है, हम पहले भी निकाल चुके हैं, पी क्यू आर एस का एरिया है हमारा 784 metre square. Now 1 metre square का कॉस्ट आपको दिया है 40 rupees. Since cost of, cost of 1 metre square is equals to 1 metre square का कॉस्ट है ऑफ प्लांटिंग, आपको प्लांटिंग करना है तो 1 मीटर स्क्वायर के प्लांटिंग का जो कॉस्ट है वो है आपका रुपीज़ 40। देयरफॉर इसलिए cost of Seven eighty four metre square of planting. इतने एरिया को प्लांट करेंगे आप तो आपका कॉस्ट हो जाएगा, आप मल्टीप्लाई करेंगे इसमें ये, मतलब seven eighty four multiply by forty, तो ये आपका आंसर आ जाएगा रुपीस में thirty one thousand and three sixty rupees. तो ये आपका मल्टीप्लाई करने पर ये आंसर आ जाएगा। तो आपने इसके दोनों पॉइंट फाइंड आउट कर लिए, पहले पाथ का एरिया निकाला और फिर जो रिमेनिंग पोर्शन था आपका गार्डन के अंदर का, उसका आपने एरिया निकाला और उस एरिया में आपको प्लांटिंग करना है तो उसका आपने कॉस्ट फाइंड आउट कर लिया। तो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया। Each of width 10 meter cut at right angle through the center of a rectangular park of length this and breadth this parallel to its sides. Now find the area of road and find the area of park exclu-, excluding the road. Give answer in hectare. तो सबसे पहले आपको एक रेक्टेंगुलर पार्क दिया हुआ है, तो आपने एक रेक्टेंगुलर पार्क बना लिया। ये आपका एक रेक्टेंगुलर पार्क है, इसको आपने नेम दे दिया ए बी सी डी। उसके बाद टू क्रॉस रोड्स हैं और ईच ऑफ विड्थ टेन मीटर, दो रोड बता-, बनाना है आपको इसके अंदर जिसकी विड्थ दी हुई है ten metre, cut at the right angle through the centre of rectangular park. इसके बीच में राइट एंगल बनाएगा वो of length this and this, मतलब ये जो पार्क है उसकी लेंथ और ब्रेड्थ भी दी हुई है, लेंथ दी हुई है सेवन हंड्रेड मीटर और ब्रेड्थ दी हुई है इन्होंने, अ, थ्री हंड्रेड मीटर। नाउ इसकी साइड्स के, रेक्टेंगुलर की साइड्स के पैरेलल ही आपको इसमें दिया हुआ है, साइड्स के पैरेलल आपको रोड बनाना है। तो ये वाली जो साइड है इसके पैरेलल यहाँ एक रोड बन गई, ये वाली साइड के पैरेलल ये रोड हो गई और ये वाली साइड के पैरेलल ये रोड बन गई और सेंटर में इसने क्रॉस कर लिया और ये राइट एंगल पर सेंटर में इसने क्रॉस कर लिया रोड्स ने। नाउ अब आपको निकालना है रोड का एरिया, तो आपने इसको नाम दे दिया ए बी सी डी, इसको आप नाम दे देंगे पी क्यू आर एस, और ये वाली जो रोड है इसको नाम आप दे देंगे ई एफ जी एच। और ये जो एरिया है, जब आप ये वाली रोड का निकालेंगे, ये रेक्टेंगल का निकालेंगे और ये रेक्टेंगल का निकालेंगे, तो दोनों में ये वाला जो रोड का एरिया है ये कॉमन आ जाएगा, इसलिए आपको एक टाइम इस एरिया को माइनस करना होगा। तो इसको भी आप कोई नेमिंग दे देंगे L M N O. Now हमको सबसे पहले एरिया ऑफ रोड निकालना है, तो आपकी एक रोड ये है, ये आपकी सारी रोड है, और रोड का उन्होंने बोला है कि टेन मीटर वाइड रोड है आपकी। तो रोड का एरिया निकालने के लिए हम ये रेक्टेंगल प्लस ये रेक्टेंगल और माइनस ये वाला एरिया करेंगे। So area of road is equals to area of rectangle P Q R S plus area of rectangle E F G H minus, इसमें ये वाला जब आप यहाँ चले और उसके बाद यहाँ चले तो ये वाला आपको कॉमन मिल गया, तो इसलिए वन टाइम आप इसको माइनस कर देंगे। तो माइनस एरिया ऑफ, ये आपका स्क्वायर बन गया L M N O square L M N O. Now आप फाइंड आउट करेंगे area of road, area of road, तो एरिया ऑफ इस रेक्टेंगल पी क्यू आर एस, इसका एरिया क्या होगा, ये आपको दी हुई है टेन मीटर, ये गिवन है आपको विड्थ, और ये आपको लेंथ दी हुई है सेवन हंड्रेड मीटर। तो लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ करेंगे आप, seven hundred metre multiply by ten metre minus, sorry, इसके बाद आप ये वाली रोड प्लस करेंगे तो इसकी लेंथ हो गई आपकी थ्री हंड्रेड मीटर और ब्रेथ हो गई आपकी ten metre. Length multiply by breadth करेंगे, three hundred metre multiply by ten metre. ये जो आपकी रोड है इसकी ये लेंथ दी हुई है थ्री हंड्रेड मीटर और ब्रेथ दी हुई है टेन मीटर। नाउ अब ये वाला जो कॉमन हो गया है पोर्शन इसको हम माइनस कर देंगे, तो इसकी ये भी टेन है और ये भी टेन है, मतलब ये एक, ये भी आपकी लेंथ और ब्रेथ जो है दोनों ये टेन टेन होगी आपकी। तो स्क्वायर मिल गया आपको, तो स्क्वायर का एरिया होता है साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, तो साइड है आपकी ten metre multiply by ten metre, ये आपको एरिया माइनस करना है इसमें से। नाउ एरिया ऑफ रोड आप निकालेंगे, area of road is equals to now seven hundred multiply by ten, one two three metre square plus, इसको सॉल्व करेंगे आप तो आ गया one two three metre square minus, ये आपका स्क्वायर बन जाता है, इसका आपने एरिया निकाला तो इसको भी आप माइनस कर लेंगे। नाउ तो आपका एरिया ऑफ रोड आ गया this plus this minus this hundred, तो ये आपका आ गया nine nine zero zero metre square. ये प्लस कर लेंगे और आप हंड्रेड माइनस करेंगे तो ये आ गया आपका टेन थाउजेंड और फिर माइनस हंड्रेड, तो आपका आ गया nine thousand nine hundred metre square. Road का एरिया जो आपको निकालना था फर्स्ट वाला आपने सॉल्व कर लिया है, तो ये आपका आंसर में लिख देंगे आप area of road is equals to This. Now second चीज़ हमको निकालना है area of park excluding the road. ये जो पूरा पार्क है इसका हम एरिया निकालेंगे और ये जो रोड का एरिया हमने निकाला है पार्क के एरिया से ये वाला एरिया हम माइनस कर देंगे, तो ये जो रिमेनिंग पोर्शन है उसका हमको एरिया मिल जाएगा। Now second वाला आपको करना है एरिया ऑफ, आपको क्या निकालना है, area of park excluding road, area of park excluding road. Excluding मतलब आपको रोड को इंक्लूड नहीं करना है, पहले पार्क का एरिया निकालना है फिर रोड को आप एक्सक्लूड कर देंगे मतलब माइनस कर देंगे, तो ये रिमेनिंग पोर्शन है उसका एरिया निकल जाएगा। Now is equals to area of park minus area of road, area of road. तो पार्क का एरिया है आपका, पार्क की लेंथ और ब्रेड्थ दोनों दी हुई है, तो लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ मतलब 700 मल्टीप्लाई बाय 300 मीटर माइनस रोड का एरिया आपने निकाल लिया है 9900 मीटर स्क्वायर। अब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन थ्री ज़ा twenty one, one two three four, one two three four metre square minus nine nine zero zero metre square. अब आप इसमें से ये माइनस करेंगे तो आपका ये आ गया two one one two three four और ये आपका हो गया 9900। तो ये ज़ीरो ज़ीरो और टेन में से नाइन गए वन और नाइन में से नाइन गए ज़ीरो और ये हो गया आपका zero two, two zero zero one zero zero, two zero zero one zero zero metre square. ये आपका आ गया एरिया ऑफ पार्क, जिसमें आपने एरिया ऑफ पार्क निकाला और रोड के एरिया को आपने माइनस कर दिया। नाउ अब इनने बोला है आंसर हेक्टेयर में चाहिए, तो आप जानते हैं since 10,000 metre square is equals to 1 hectare, इसलिए हमको इतने मीटर स्क्वायर का निकालना है, तो हम इससे 10, देयरफॉर इसलिए हम डिवाइड करेंगे 200100 metre square is equals to 200100 upon 10,000 hectare. तो आपका आंसर आ जाएगा 1 2 3 4, 4 नंबर के पहले आप डेसिमल लगाएंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 20.0100 हेक्टेयर। तो आपका ये आंसर हेक्टेयर में आ गया। तो आपने पूरा क्वेश्चन 6 सॉल्व कर लिया है, आपका क्वेश्चन 6 कंप्लीट हो।